नमस्कार साथियों, ASP Coaching Jaipur के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। एक बार सभी लोग कमेंट करेंगे, क्या ढंग से विजिबल हो पा रहा है, क्या सभी को वॉइस क्लियर आ रही है? सभी को good evening. Mankesh Morwal, Ashok Pal, Ashok Chaudhary, Vikas Bhati, technical Viksha official, Raj Yadav, Sunil Zingar vlogs, okay, सभी को गुड इवनिंग। और एक बार अपना जो लिंक है वो सभी ग्रुप्स के अंदर शेयर कर दीजिए, जिससे ज्यादा से ज्यादा जो बच्चे हैं वो जुड़ सके और अपनी जो क्लास है इसका आनंद ले सके। ठीक है दोस्तों, सभी को गुड इवनिंग, सभी का स्वागत है ASP Coaching Jaipur के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों आज का हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, सॉरी यहां से स्टार्ट है, maximum thermometer glass tube filled with, ठीक है, अधिकतम तापमापी में होता है, अल्कोहल होता है, मरकरी होता है, दोनों होते हैं, none of these. Yashita Sharma, yes sir, Mankesh okay है, okay okay okay, thank you. Kushal Nagar, Radhe Radhe, Harendra Singh, ठीक है, सभी लोग जुड़ चुके हैं। Anmol Vashisht, Radhe Radhe sir, okay, Raj Mewal, Aryan, सभी लोग जुड़ चुके हैं, सभी का स्वागत है दोस्तों। ठीक है, अब इस क्वेश्चन का कमेंट करेंगे आंसर। कृष्णा कांत शर्मा, विनोद कुमार, बहुत बढ़िया, अशोक पाल, कृषि पर्यवेक्षक फॉर्म आए आएगा तो हमें बता दी, हमें बता दें, ठीक है, जरूर बताएंगे। अब इसका राइट आंसर कमेंट कीजिए। मैक्सिमम थर्मामीटर ग्लास ट्यूब, जो मैक्सिमम थर्मामीटर का जो ग्लास ट्यूब है वो किससे भरा होता है? बहुत इजी क्वेश्चन है दोस्तों और बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो फटाफट इसका राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। इसका राइट आंसर क्या होगा? देखो बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है, ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है दोस्तों, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी लोगों के बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं। मनकेश बी कमेंट कर रहे हैं, अनमोल मरकरी कमेंट कर रही हैं, सर मेरा नाम लो, एग्री एक्सपेरिमेंट, पता नहीं क्या तो लिखते हो, ठीक है। मरकरी कमेंट कर रहे हैं सभी लोग, मोस्टली सभी लोग मरकरी कमेंट कर रहे हैं। Agri experiment, okay, agri experiment, Supriya Chaudhary, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मरकरी, मरकरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो मरकरी है दोस्तों ये भरा रहता है किसके अंदर दोस्तों? जो मैक्सिमम थर्मामीटर है उसके अंदर।
मैक्सिमम थर्मामीटर के अंदर भी भरा रहता है। इसके अलावा जो सोइल थर्मामीटर होता है दोस्तों, इसके अलावा जो सोइल थर्मामीटर होता है, ठीक है, ये चीज भी आप लोगों को थर्मोमीटर, ठीक है, इन दोनों के अंदर ही भरा रहता है मरकरी। बात की जाए दोस्तों अल्कोहल की, तो अल्कोहल किसके अंदर भरा रहता है? मिनिमम थर्मामीटर के अंदर। किसके अंदर? मिनिमम थर्मामीटर के अंदर, ठीक है, मिनिमम थर्मोमीटर, थर्मोमीटर के अंदर भरा रहता है। ये चीज भी आप लोगों को दोस्तों ध्यान रखनी है। राज मेवाल सर मेरा कमेंट नहीं आ रहा क्या? अरे राज तेरा कमेंट आ गया है, ठीक है। महिमा चौधरी, मन के, सुप्रिया, भगवान सिंह राजपूत, कमलेश, ठीक है, सभी लोग जुड़ चुके हैं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। Famous book book of science और weather forecast was compiled by, book book of science में मौसम पूर्वानुमान किताब के लेखक कौन है? यह क्वेश्चन जेआरएफ एग्जाम के अंदर पूछा गया है, एग्रोनॉमी जेआरएफ, ठीक है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछा गया, ऑप्शन है थियोफेरेटस, थियोफ्राइट्स, दूसरा हो जाएगा पीटर डेक्रिसेंजी, जेंथ्रोटूल और रेडी एंड रेडी। फटाफट अपने अपने आंसर कमेंट कर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सुप्रिया बता रही है अल्कोहल मिनिमम, ओके बहुत बढ़िया। एग्री एक्सपेरिमेंट, सर आपको पढ़ना नहीं आता है, ठीक है, आप लोगों के जो नाम है वो बहुत दूर दिखाई देते हैं और बहुत छोटे छोटे दिखाई देते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। Agri lifeline, Sachindra, Aryan, Vinod Kumar, agri experiment, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है, ठीक है सर, एग्री एक्सपेरिमेंट है, हाँ एग्री एक्सपेरिमेंट ही बोला है। मनकेश मोरवाल, महिमा चौधरी, मनकेश राज मेवाल, एएसपी, यशिता, सभी लोग मोस्टली डी कमेंट कर रहे हैं। क्या कमेंट कर रहे हैं? डी कमेंट कर रहे हैं, कुछ लोग बी कमेंट कर रहे हैं। अभी तक राइट आंसर किसी का नहीं आया, किसी का भी राइट आंसर नहीं आया, इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है। बहुत बढ़िया, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थियोफेरेटस। क्या हो जाएगा? थियोफेरेटस का राइट आंसर हो जाएगा, इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें पीटर डेक्रिसेंजी की दोस्तों, तो पीटर डेक्रिसेंजी ने बुक लिखी थी ऑफस रूरारियम। कौन सी लिखी थी? ऑफस रूरारियम, ठीक है, ऑफस रूरारियम इन्होंने बुक लिखी थी। एक सेकेंड, ऑफस रूरारियम, ठीक है। जैंथोटूम ने लिखी थी horse hoeing husbandry, horse hoeing husbandry.
हस्बेंड्री, ठीक है। रेडी एंड रेडी ने एग्रोनॉमी की एक बुक लिखी थी दोस्तों, इन तीनों की ये बुक्स हैं, मेनली आपसे बुक ऑफ साइंस पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है concentration of CO2 in soil, मृदा में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता होती है। ऑप्शन नंबर ए है 0.03%, बी है 0.003%, ऑप्शन नंबर सी है 0.3% और ऑप्शन नंबर डी है 78.03%। फटाफट अपने राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया। मनीषा सैनी, ऑनलाइन कोर्स कितने का आएगा सर? किसका ऑनलाइन कोर्स? ये सभी के अलग अलग प्राइजेस हैं, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। सुप्रिया चौधरी ओपस ओके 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 ओके, बहुत बढ़िया। राज मेवाल कमेंट कर रहे हैं, पापा का परा ए कमेंट कर रहे हैं, ठीक है। पापा का करा एग्री लाइफलाइन ए कमेंट कर रहे हैं, सचिंदर डी कमेंट कर रहे हैं, आर्यन ए कमेंट कर रहे हैं, मनीषा सैनी सी कमेंट कर रही है, Kamlesh A, Bhagwan Singh Rajput A comment कर रहे हैं, आर्यन ए कमेंट कर रही हैं, सुप्रिया ए कमेंट, सी कमेंट कर रही हैं, राज मेवाल ए कमेंट कर रहे हैं, 0.03 कमेंट कर रहे हैं। मे, मेनली जो लोग हैं उनके सभी के आंसर क्या है, गलत है। इसका राइट देखो, मैंने आपसे पूछा है सोइल के अंदर, किसके अंदर पूछा है दोस्तों? सोइल के अंदर पूछा है, और सोइल के अंदर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगर मैं आपसे पूछता एटमॉस्फेयर में, किसमें पूछता? एटमॉस्फेयर में पूछता, या फिर मैं आपसे पूछता एयर के अंदर, तो एयर के अंदर होता है दोस्तों 0.03। 0.03 तो किसमें होता है? एयर में होता है, ऐसा तो किसी में नहीं होता, इसको तो आप काट दीजिए। ये होता है एयर के अंदर, इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है। और जितना एयर में होता है, जितना CO2 वायु में होता है दोस्तों, उससे 10 गुना किसमें होता है? वर्धा मृदा के अंदर होता है। कितना गुना होता है? 10 गुना होता है। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। तो 0.3 इसका राइट आंसर हो जाता, ठीक है। ये चीज आप लोगों को याद रखनी है, बहुत लोगों के गलत आंसर आए हैं, ठीक है। ये होता है दोस्तों किसका? नाइट्रोजन का। किसका होता है? नाइट्रोजन का होता है। ये चीज भी आप लोगों को ध्यान रखनी है दोस्तों, ठीक है। बहुत बढ़िया, गुड इवनिंग सभी को। राजमेवाल, the chemical use for artificial rainfall, कृत्रिम वर्षा करवाने के लिए किस रसायन का उपयोग किया जाता है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, इसका राइट आंसर कमेंट कर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। राजमेवाल अभी राइट आंसर आ गया है आप लोगों को, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए है silver iodide, option number D B है कॉमन साल्ट, सी है अमोनियम नाइट्रेट और डी है ऑल ऑफ दीज. फटाफट अपने अपने राइट आंसर कमेंट कर दीजिए, देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। हनुमान नागर कमेंट कर रहे हैं सी, सचिन ए कमेंट कर रहे हैं, आ, महेश ए कमेंट कर रहे हैं, पोशराम डी कमेंट कर रहे हैं, मनकेश ए कमेंट कर रहे हैं, यशवीर ए, अनमोल ए कमेंट कर रही हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। पापा का परा, आर्यन डी कमेंट कर रहे हैं, टेक्निकल जीपी ए कमेंट कर रहे हैं, ठीक है। सभी लोगों के लगभग आंसर आ चुके हैं, उनमें से एक दो बच्चों को छोड़ दें, आर्यन को, ठीक है, तो और बाकी सभी लोगों का आंसर गलत है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। मैंने आपसे पूछा है आर्टिफिशियल रेनफॉल, आर्टिफिशियल रेनफॉल अपन तीनों से करवा सकते हैं। किन से करवा सकते हैं? सिल्वर आयोडाइड से भी करवा सकते हैं, कॉमन साल्ट से भी करवा सकते हैं और अमोनियम नाइट्रेट से भी करवा सकते हैं। अगर बात की जाए सिल्वर आयोडाइड तो ये होता है दोस्तों कोल्ड सीडलिंग के लिए। किसके लिए होता है? कोल्ड क्लाउड सीडलिंग के लिए होता है, कोल्ड क्लाउड सीडलिंग के लिए, ठीक है। कोल्ड क्लाउड सीडलिंग पूछी जाती तो सिल्वर आयोडाइड हो जाता। बात की जाए दोनों की, किसकी दोस्तों? बात की जाए दोनों की, कॉमन साल्ट और अमोनियम नाइट्रेट की, तो ये इनसे होती है दोस्तों वार्म क्लाउड सीडलिंग। कौन सी होती है? वार्म क्लाउड सीडलिंग, सीडलिंग, ठीक है, लिख लीजिए इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, father of agricultural meteorology in India, Bharat में कृषि मौसम विज्ञान के पिता में। देखो क्वेश्चन क्या है, इन इंडिया, ठीक है, तो भारत में बताना है आपको, कहां बताना है? भारत में बताना है। कृषि मौसम विज्ञान के पितामह कौन है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसका राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, हॉट क्लाउड के लिए NaCl और यूज होता है। अरे NaCl को ही कॉमन साल्ट बोलते हैं, ठीक है, ये चीज ध्यान रखिए। ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी लोगों के बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं। पापा का परा, Deepak, agri lifeline, agri by Raj Mewal, बहुत बढ़िया, सुप्रिया, पोशराम, महिमा, सभी लोगों के एकदम राइट आंसर है। पापा का परा, नवीन वर्मा, दीपक, सभी लोग, यशवीर, टेक्निकल, आदित्य, सभी लोगों के एकदम राइट आंसर है दोस्तों। और राइट आंसर हो जाएगा option number A, L S जो रामदास साहब है, इन्हें क्या कहा जाता है? Father of meteorology, agricultural meteorology in India कहा जाता है। बात करें बीपी पॉल, कौन है बीपी पॉल? ठीक है, ये थे दोस्तों फर्स्ट डीजी ऑफ आईसीआर। कौन थे? फर्स्ट डीजी थे आईसीआर के, डीजी ऑफ आईसीएआर थे, ठीक है। कई बार पूछ लिया जाता है ये रोज ब्रीडर भी थे, गुलाब के ब्रीडर भी थे, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। बात की जाए हिमांशु पाठक साहब की, ये प्रेजेंट डीजी है। कौन है? प्रेजेंट डीजी, ठीक है। वर्तमान में आईसीआर के डीजी कौन है? हिमांशु पाठक साहब है। ये चीज भी आप लोगों को दोस्तों ध्यान रखनी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से।
क्वेश्चन आपसे पूछा भी जा सकता है इन्होंने कब ज्वाइन किया था, तो एक बार फटाफट कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करेंगे कि डॉक्टर हिमांशु पाठक जो वर्तमान डीजी है आईसीआर के, इन्होंने कब ज्वाइन किया था। इस चीज का भी आप लोगों को ध्यान रखना है दोस्तों, ये चीज भी आप लोगों से पूछी जा सकती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मॉइस्चर डेफिशिएंट जो इंडेक्स वैल्यू है वो किससे मेजर की जाती है? फटाफट अपने अपने राइट आंसर कमेंट करें कि moisture deficient index value for arid climate, ठीक है, ये किसमें यूज की जाती है, फटाफट कमेंट कर दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एरिड क्लाइमेट के लिए आप लोगों को मॉइस्चर डेफिशिएंट वैल्यू बतानी है। 0.0 से 33% होती है, या माइनस तैंतीस पॉइंट तीन से छियासठ परसेंट होती है, या माइनस छियासठ से ज्यादा होती है। फटाफट अपने अपने राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। ये सारी की सारी जो वैल्यू है दोस्तों यहां तक ये माइनस के अंदर है। फटाफट राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। सर इसको ऐड को हटा दीजिए यहां से। ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। 1 अगस्त 2022, बहुत बढ़िया अनमोल, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया। ओके ओके ओके, सभी लोगों के बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं। टेक्निकल सीपी ए कमेंट कर रहे हैं, जय सिंह पाल बी कमेंट कर रहे हैं, सचिंद्र डी कमेंट कर रहे हैं, मनकेश सी कमेंट कर रहे हैं, कुछ लोग बी कर रहे हैं, कोई सी कर रहा है। ठीक है, देखते हैं किसका आंसर सही होता है। अभी अभिनव सिंह ए कमेंट कर रहे हैं, पापा का परा आ, ये तो नहीं पता। सुप्रिया सी कमेंट कर रही हैं, आर्यन, मनकेश, बहुत बढ़िया, सभी लोगों के एकदम राइट आंसर है। देखो मैंने पूछा है आपसे एरिड क्लाइमेट के लिए, किसके लिए पूछा है? शुष्क जलवायु के लिए नमी की कमी सूचक जो सूचकांक जो मूल्य है वो कितना होता है, तो ध्यान रखना मोर देन माइनस sixty six point six percent होता है। अगर आपसे बात की जाए जीरो से तैंतीस परसेंट की बात की जाए दोस्तों, तो ये होता है सब ह्यूमिड के लिए। किसके लिए होता है? सब ह्यूमिड जो क्लाइमेट होती है उसके लिए होता है। बात करें माइनस तैंतीस से माइनस छियासठ पॉइंट छह की, तो ये होता है दोस्तों सेमी एरिड के लिए। किसके लिए होता है? सेमी एरिड के लिए होता है। तो तीनों आप लोगों को यहीं से याद हो जानी चाहिए। अगर आपसे एरिड के लिए पूछे, option number C is right answer, more than minus sixty six point six percent. ठीक है दोस्तों, ये तीनों चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यूनिट ऑफ अल्बिडो ह्यूमिडिटी, पूर्ण सॉरी एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, जो पूर्ण आर्द्रता है उसकी इकाई क्या है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी के लिए। ठीक है, तो इसका राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, सब ह्यूमिड के लिए जीरो टू माइनस, ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सुप्रिया चौधरी, अशोक पाल, बहुत बढ़िया, अशोक पाल कमेंट कर रहे हैं ए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सभी लोग फटाफट अपने अपने आंसर चिपका दीजिए। एग्री लाइफलाइन बी कमेंट कर रहे हैं, पापा का पर्या बी कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। अनमोल परसेंटेज कमेंट कर रही हैं, एग्री बाय राज मेवाल कमेंट कर रहे हैं बी, मनकेश बी कमेंट कर रहे हैं, आर्यन बी कमेंट कर रहे हैं। सभी लोगों के मनकेश, आर्यन, महिमा, सुप्रिया, अनमोल, अशोक चौधरी, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर दोस्तों। मनीषा सहनी, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है। Option number B is a right answer, option number B is a right answer. ये ये चीज ध्यान रखना। आपसे पूछी जाए एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, पूर्ण आर्द्रता, तो क्या हो जाएगा? Option number B right answer हो जाएगा। ठीक है, अगर आपसे रिलेटिव ह्यूमिडिटी पूछी जाती, क्या पूछी जाती? रिलेटिव ह्यूमिडिटी पूछी जाती तो मानते हैं अपन किसके अंदर? परसेंटेज के अंदर। रिलेटिव ह्यूमिडिटी आप लोग हमेशा लिखते हो 60 से 70% होनी चाहिए, ठीक है, 60 से 70% होनी चाहिए। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी तो किसमें मापी जाती है? परसेंटेज के अंदर मापी जाती है। लेकिन जो अपनी जो एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी है वो ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर मीटर क्यूब के अंदर मापी जाती है। ये चीज ध्यान रखना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बात करें ग्राम किलोग्राम के अंदर, ग्राम पर किलोग्राम में इसमें मापी जाती है स्पेसिफिक ग्रेविटी। क्या मापी जाती है? स्पेसिफिक ग्रेविटी मापी जाती है। ये भी दोस्तों ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन है absolute temperature is measured in. जो एब्सोल्यूट टेम्परेचर है वो किसमें मापा जाता है? कमेंट कर दीजिए। सुप्रिया चौधरी कमेंट करिए एब्सोल्यूट, बहुत बढ़िया, आ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। रिंकू, मीना, अनमोल, वशिष्ठा, सभी लोग एकदम राइट कमेंट कर रहे हैं। फटाफट इस आंसर कमेंट करेंगे। Absolute temperature is measured in. Ashok Pal, Ashok Pal comment कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। पापा का परा आत्या की कई अति की इसमें अत्यान की, ठीक है। आर एच को हिंदी में क्या बोला जाता है? रिलेटिव ह्यूमिडिटी, सापेक्ष आर्द्रता कहा जाता है। क्या बोला जाता है दोस्तों? सापेक्ष आर्द्रता कहा जाता है रिलेटिव ह्यूमिडिटी को। अब फटाफट कमेंट करें, एब्सोल्यूट टेम्परेचर को किसमें मापा जाता है? पापा का परा कमेंट कर रहे हैं बी, अनमोल सी कमेंट कर रही है, मनीषा सी कमेंट कर रही है, अनमोल केल्विन कमेंट कर रही हैं, ओके बहुत बढ़िया। महिमा बी कमेंट कर रही है, मनके सी, सुप्रिया केल्विन कमेंट कर रही हैं, दीपक सवाई माधोपुर हिंदी में, ओके हिंदी में क्या बोलते हैं सर? पूर्ण तापमान, ठीक है। महिमा सी कमेंट कर रही है, एग्री बाई राज मेवाल, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है। देखो जो एब्सोल्यूट टेम्परेचर है ना, इसको मापते हैं केल्विन में। ये चीज ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। किसमें मापते हैं? केल्विन के अंदर मापते हैं, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और सेल्सियस, सेल्सियस है दोस्तों टेम्परेचर की एसआई यूनिट, एसआई यूनिट। आपसे पूछे टेम्परेचर की एसआई यूनिट क्या होती है, तो क्या होती है? सेल्सियस होती है। और जबकि एब्सोल्यूट टेम्परेचर को किसमें मापा जाता है? केल्विन में मापा जाता है। तो ये दोनों चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है the melting and boiling point of water in Fahrenheit. जल का उबाल बिंदु व गलनांक बिंदु क्या है फारेनहाइट के अंदर आपको बताना है। बहुत बढ़िया, सभी लोगों के बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं। यशिता, अशोक, मनकेश, अनमोल, मनकेश एग्री बाय राज मेवाल, महिमा, सुप्रिया, दीपक, सभी लोग एकदम राइट आंसर कमेंट कर रहे हैं। सर वैकेंसी कब तक निकले निकालेंगे? ओके, वैकेंसी वैकेंसी कब तक निकलेगी ये सरकार को पता है, ठीक है, उनके अलावा किसी को नहीं पता, ठीक है। बहुत बढ़िया। अब मेल्टिंग, अरे हिंदी लिखी हुई है, जल का उबाल बिंदु और गलनांक बिंदु क्या है फटाफट बताइए। 32 डिग्री फारेनहाइट, 312 फारेनहाइट, 32 एफ, 212 एफ, 0 डिग्री या 100, फटाफट कमेंट करें। बहुत बढ़िया, सुप्रिया बी कमेंट कर रही हैं, ओके। राहुल तोमर बी कमेंट कर रहे हैं, एग्री भाई राज मेवाल बी कमेंट कर रहे हैं, कुशाल बी कमेंट कर रहे हैं, मनीषा सैनी ए कमेंट कर रही हैं, agree by Raj Mewal B, Mamta Bishnoi B, Supriya B comment कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। चिल बॉय बी कमेंट कर रहे हैं, Aryan B, Yashita D comment कर रही हैं, यशिता डी कमेंट कर रही हैं, ओके ठीक है। इसका राइट आंसर होगा बी। कौन सा होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर बी होगा। ध्यान रखना, B is a right answer, ठीक है। हमसे क्या पूछा गया है? फारेनहाइट पूछा गया है। अरे डी तो हो ही नहीं सकता, यहाँ पे केल्विन दिखाई नहीं दे रहा, यहाँ सेंटीग्रेड दिखाई नहीं दे रहा, ये सेंटीग्रेड में ये दोनों ऑप्शन तो कट गए। ऑप्शन नंबर ए है या तो या बी है। अब तुक्का, जिसको तुक्का भी लगाना है तो जय भैरू जी, जय बालाजी या जो भी आप लोग मानते हैं वो भी करना है तो ऑप्शन नंबर एक और दो में कीजिए ना, तीन और चार क्यों कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को तुक्का ही मारना है तो इन दो में मारिए, इन दो को लोग कट कर दीजिए, तो सेल्सियस आ गया, यहाँ पे केल्विन आ गया, यहाँ पे सेल्सियस आ गया, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना, option number B is a right answer, ठीक है। अगर आपसे सेल्सियस के अंदर पूछा जाता है तो ये सेल्सियस का हो जाता, किसका हो जाता? सेल्सियस का हो जाता, और ये किसका हो जाता? केल्विन का हो जाता। किसका हो जाता? केल्विन का हो जाता। केल्विन में जो 273 है दोस्तों, ये तो हो जाता इसका, सॉरी जो 373 है ये इसका स्टीम पॉइंट हो जाता। कौन सा पॉइंट हो जाता है? स्टीम पॉइंट, ठीक है, लिख लीजिए स्टीम पॉइंट।
स्टीम पॉइंट हो जाता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, ड्रॉप ऑफ 0.5 टू 6.0 mm, ध्यान रखना ये जो साइज है वो mm के अंदर है। mm size is called as 0.5 से 6 mm साइज की बूंद को क्या कहा जाता है? क्या कहेंगे? क्या ड्रिजल बोलेंगे, क्या रेन बोलेंगे, क्या फोर्स बोलेंगे, क्या स्नो बोलेंगे? फटाफट राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। राज की झलक सबसे अलग, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है, रवीना प्रजापत, कमेंट ऑफ करूं मैं तो सर, क्यों, क्या हो गया? कमेंट ऑफ करने की कहां जरूरत है? डी, ओके, बहुत बढ़िया। मनकेश पापा का परा बी कमेंट कर रहे हैं, निश्चित श्रीवास्तव बी कमेंट कर रहे हैं, ठीक है। आ, अनमोल रेन कमेंट कर रही हैं, देखते हैं। सुप्रिया रेन कमेंट कर रही हैं, ओके। अनमोल बी कमेंट कर रही हैं, एग्री लाइफलाइन सी कमेंट कर रहे हैं, दीपक बी कमेंट कर रहे हैं, बरसा बोल रहे हैं, कौन? राज मेवाल सबसे अलग, ओके ठीक है। एच आर ट्वेंटी आड़े बर्बाद बालक, ओके बर्बाद बालक, ओके सी कमेंट कर रहे हैं। और जिस तरीके का कमेंट आया है सी, उससे लग भी ऐसा ही रहे हैं कि बर्बाद बालक हैं। एग्रीकल्चर लाइफलाइन सी कमेंट कर रही हैं, महिमा बी कमेंट कर रही हैं, कुशाल नागर रेन कमेंट कर रहे हैं, कुछ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लगभग सभी लोग निश्चित, अशोक एग्री लाइफलाइन, दीपक सवाई माधोपुर, एच आर ट्वेंटी आले जो बर्बाद बालक हैं, उन सभी लोगों का, मोस्टली सभी लोगों का आंसर सही है, एक दो बच्चों को छोड़ दिया जाए तो ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, रेन या वर्षा इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो ड्रीजल होता है दोस्तों, जो बूंदाबांदी होती है, इनकी साइज होती है लेस देन 0.5 एफ एम। कितनी होती है? लेस देन 0.5 एम एम इनकी साइज होती है। ये चीज ध्यान रखिएगा, बड़ी हंसी आ रही है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें फोस्ट की, धुंध की अगर फोस्ट की बात करें तो जो ये फोस्ट होती है एक फेदरी डिपॉजिट होता है किसका? आइस का, ठीक है। A feathery deposit, a feathery deposition, deposition of light, of of ice, ठीक है। मतलब आइस बिल्कुल थोड़ी थोड़ी परत के रूप में जमती है, उसे क्या बोलते हैं? फोस्ट बोलते हैं, ठीक है। इसे पाला पड़ना बोलते हैं, पाला क्या बोलते हैं? पाला बोलते हैं हिंदी के अंदर, धुंध नहीं बोलते। नेक्स्ट बात करें स्नो की, तो ये एक क्रिस्टल के रूप में जुड़ जाती है। किसके अंदर जुड़ जाती है दोस्तों? क्रिस्टल के अंदर जुड़ जाती है। राज मेवाल आपके पास पढ़ा हुआ हूं सर, आप आज मेरे पास कहां पढ़ लिए ये बताइए, ठीक है सर। बारिश के बारे में साइज बड़ी होती है, हाँ साइज बड़ी हो जाती है, बहुत बढ़िया। रिंकू मीना सर पीछे वाला क्वेश्चन बताओ, पीछे वाला क्वेश्चन भी देख लीजिए, देख लीजिए, मेल्टिंग पॉइंट एंड फटाफट लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, the radiation in the sunlight that give us the feeling of hotness, सूर्य के प्रकाश में विकिरण जो हमें गर्मी का एहसास देती है क्या कहलाती है? फटाफट राइट आंसर कमेंट करें, ठीक है, बहुत बढ़िया।
सर तीन सौ निन्यानवे वाला हिंदी में बताइए। हाँ सुख, नहीं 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 नहीं, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, राइट आंसर कमेंट करें, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का राइट आंसर आ रहा है। राज मेवाल, अशोक पाल, आर्यन, सभी लोग बहुत बढ़िया, इसको बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का बहुत सही आंसर आ रहा है। राजी आप सर से कब पढ़े हो? ओके, बहुत बढ़िया। दीपा यादव, पापा का परा, सभी लोग बहुत बढ़िया आंसर कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है। दीपक, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है दोस्तों, ठीक है। इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इंफ्रारेड जो रेडिएशन होती है दोस्तों वो हॉटनेस का फीलिंग देती है। किसकी फीलिंग्स देती है? हॉट जो बहुत ज्यादा गर्मी का एहसास देती है वो होती है इंफ्रारेड। कौन सी होती है? इंफ्रारेड। जो अल्ट्रावायलेट जिन्होंने कम, आ, कमेंट किया है वो लोग ध्यान रखेंगे, अल्ट्रावायलेट ये होती है स्किन कैंसर के लिए। किसके लिए होती है दोस्तों? स्किन कैंसर के लिए होती है, स्किन कैंसर के लिए होती है, ये चीज ध्यान रखना। जो कैंसर होता है पूछ लिया जाता है, कैंसर के लिए जिम्मेदार विकिरण कौन सी होती है? अल्ट्रावायलेट होती है, चीज ध्यान रखिएगा। ओके, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हीट फ्लो इन सॉलिड, देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्री पीजी एग्जामिनेशन के और जो जेट और बीएचयू एग्जामिनेशन है उनके रिगार्डिंग में। क्वेश्चन सुनिएगा, heat flow in solid, soil या फिर सॉलिड के अंदर या सॉइल के अंदर takes place by mainly through the process of, ठोस या मिट्टी में ऊष्मा प्रवाह मुख्यतः किस प्रकार से होता है? ऑप्शन नंबर एक है कन्वेक्शन, ऑप्शन नंबर बी है कंडक्शन, ऑप्शन नंबर सी है radiation and option number D है ऑल ऑफ द अबव। फटाफट कमेंट कर दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। पापा का परा, बहुत बढ़िया, एग्री बाय राज मेवाल, शीलू शर्मा, सुप्रिया, मनकेश, दीपा, अशोक, सभी लोगों का बहुत बढ़िया आंसर आ रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इंफ्रारेड थर्मामीटर, थर्मामीटर नहीं है, इंफ्रारेड रेडिएशन है, ठीक है। थर्मामीटर अलग चीज होती है, रेडिएशन अलग चीज होती है, दोनों बहुत ज्यादा डिफरेंट है राज मेवाल जी, ठीक है। ये क्वेश्चन भी अपने आगे वाले क्वेश्चनों में आएगा, वहां पर आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। हरपाल, हरपाल गैंग वार सी कमेंट कर रहे हैं, मनकेश कमेंट कर रहे हैं ई, ओके ठीक है। शीलू सी कमेंट कर रही है, एग्री लाइफलाइन सी कमेंट कर रहे हैं, ऋषभ पटेल सी कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। पलक शर्मा डी कमेंट कर रही है, बाबा गुजर सी कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अभी तक एक बच्चे का राइट आंसर है, सिवाय एक बच्चे के सभी लोग गलत कमेंट कर रहे हैं। Palak Sharma is the right answer, Deepa Yadav C comment कर रही है, एकदम गलत आंसर है, ठीक है। जो ये लोग प्री पीजी की तैयारी कर रहे हैं, किसकी तैयारी कर रहे हैं? प्री पीजी की तैयारी कर रहे हैं और इन लोगों को पढ़ा भी दिया गया है, ठीक है, तो भी ये लोग गलत कमेंट कर रहे हैं, कैसे काम चलेगा? सूरज सी कमेंट कर रहे हैं, दीपक डी कमेंट कर रहे हैं, अशोक सी कमेंट कर रहे हैं, आ, सूरज यादव सी कमेंट कर रहे हैं, सुप्रिया कन्वेंशन कमेंट कर रही हैं। सभी लोगों का एकदम गलत आंसर है सिवाय एक जने के, पलक के। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कंडक्शन। क्या हो जाएगा? कंडक्शन हो जाएगा। मैंने आपसे किसमें पूछा? सॉलिड के अंदर पूछा। किसमें पूछा आपसे? ठोस पदार्थ के अंदर पूछा। तो ठोस पदार्थ के अंदर ऊष्मा का संवहन हो रहा है तो वो कहलाता है कंडक्शन। अगर कन्वेक्शन जो जो कमेंट कर रहे हैं वो लोग ध्यान रखना, अगर लिक्विड के अंदर, किसके अंदर? लिक्विड के अंदर हो रहा है, ठीक है, लिक्विड के अंदर हो रहा है, या फिर आप बोल सकते हो वाटर के अंदर हो रहा है, तो आप उसे क्या बोलोगे? कन्वेक्शन बोलोगे। रेडिएशन जो कमेंट कर रहे हैं, कुछ लोग रेडिएशन भी कमेंट कर रहे हैं। अरे रेडिएशन, रेडिएशन होता है एयर में, हवा के अंदर, गैस के अंदर, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। तो रेडिएशन के अंदर होता है एयर या फिर गैस। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता हीट फ्लो, ऊष्मा का प्रवाह अगर लिक्विड के अंदर हो रहा है, तरल पदार्थ के अंदर हो रहा है, क्या कहलाता है? कन्वेक्शन कहलाता है। आपसे पूछा गया ठोस में अगर ऊष्मा का प्रवाह हो रहा है, क्या कहलाएगा? कंडक्शन कहलाएगा। रेडिएशन यानी गैस के अंदर ऊष्मा का प्रवाह होता है, रेडिएशन कहलाता है। ठीक है सर, कंडक्शन और कन्वेंशन में ही कंफ्यूज हूं। देखो कंडक्शन और कन्वेक्शन, कन्वेंशन होता है लिक्विड के अंदर, कन्वेक्शन, कन्वेक्शन किसमें होगा? लिक्विड में होगा। कंडक्शन ध्यान रखना, कंडक्शन होगा किसके अंदर दोस्तों? गैस के अंदर। किसके अंदर होगा? गैस के अंदर होगा। इसे आप लोग याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये तीनों पॉइंट बहुत बार एग्जाम में देखने को मिलेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Wind pressure is measured by, वायु का दाब किससे मापा जाता है? Option number A barometer, option number B thermograph, option number B cane evaporator, option number B Beaufort scale. Right answer comment कर दीजिए। बहुत अच्छा sir, very nice sir, thank you. अब इसका राइट आंसर कमेंट करेंगे, इसका राइट आंसर क्या होगा? एग्री लाइफ लाइन जी, इसको मैं आप लोगों को मेनली हिंदी में भी बता रहा हूं जहां तक मेरे से हो पाता है, ठीक है, मैं हिंदी में भी बताने की आप लोगों को कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। दीपक सवाई माधोपुर, यशिता ए कमेंट कर रहे हैं, ओके। दीपा यादव ए कमेंट कर रही हैं, बहुत आ, बहुत ज्यादा गलत आंसर, सभी लोगों के बहुत ज्यादा गलत आंसर आ रहे हैं। एक बार इस क्वेश्चन को एक बार वापस पढ़ लीजिए। मैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर नहीं पूछ रहा, मैं ओनली विंड प्रेशर पूछ रहा हूं। एटमॉस्फेरिक प्रेशर में गैसों का प्रेशर मापा जाता है, मैं ओनली आपसे विंड प्रेशर पूछ रहा हूं, ध्यान रखना। विंड प्रेशर ब्यूफोर्ट स्केल से मापा जाता है। किससे मापा जाता है? ब्यूफोर्ट स्केल से भी मापा जाता है। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है, ठीक है। इसके अलावा बात करें थर्मोग्राफ की, थर्मोग्राफ किसमें यूज करते हैं? फटाफट कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, सिवाय एक बच्चे के, एक बच्चे ने राइट आंसर कमेंट किया है, सुप्रिया चौधरी। उसके अलावा Pre - PG की तैयारी कर रहे हैं, डबल ए की तैयारी कर रहे हैं और कमेंट कर रहे हैं ए। क्या कमेंट कर रहे हैं? ए कमेंट कर रहे हैं। अरे क्वेश्चन क्या पूछा है मैंने? विंड प्रेशर, वायु का दाब पूछा है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर नहीं पूछा, ठीक है। ये मापा जाता है ब्यूफोर्ट स्केल से, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। Beaufort scale is right answer. Barometer की बात करें, इससे क्या मापा जाता है दोस्तों? इससे मापा जाता है atmospheric pressure, atmospheric, atmospheric pressure मापा जाता है, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर मापा जाता है, लिख लीजिए। थर्मोग्राफ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कंटिन्यूअसली टेम्परेचर को मापता है, लगातार टेम्परेचर को मापेगा। टेम्परेचर को कैसे मापता है? कंटिन्यूअसली। कंटिन्यूअसली किसको मापता है? टेम्परेचर को मापता है। कैन इवोपोमीटर दोस्तों, ये इवोपो ट्रांसपिरेशन रेट दोनों को मापता है, ईटी को मापता है under the field condition, under field condition, under field condition, ध्यान रखना, फील्ड कंडीशन के अंदर ये किसको मापता है? ये मापता है दोस्तों इवोपो ट्रांसपिरेशन को, इवोपोरेशन को भी मापता है, ट्रांसपिरेशन को भी मापता है, ठीक है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, शायद ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, फिर भी कोई बात नहीं, ठीक है। एक बार सॉरी सर, कोई बात नहीं, इसको अब आप लोग याद रखना, आगे गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन है कलरलेस, टेस्टलेस और odourless mixture of gas that surrounded earth is known as. पृथ्वी के चारों ओर रंगहीन, स्वादहीन, गंधहीन गैसों का आवरण पाया जाता है, क्या कहलाता है? कल पहली क्लास में मैंने थोड़ा बहुत इसके बारे में आपको बता दिया था, फिर भी आप लोग इसका अगर गलत आंसर कमेंट करते हैं तो बहुत ज्यादा गलत बात है। ऑप्शन नंबर एक है एटमॉस्फेयर, बी है ट्रोपोस्फेयर, थी सी है जलवायु और चौथा है मौसम या वेदर। फटाफट कमेंट कर दीजिए। मनकेश कमेंट कर रहे हैं ए, दीपा यादव ए कमेंट कर रहे हैं, अनमोल वशिष्ठ एटमॉस्फेयर कमेंट कर रही है, यशिता ए, मनकेश ए, ऋषभ ए, ठीक है, बहुत बढ़िया। पापा का परा, Mankesh agriculture official, Deepak Sawai Madhopur agriculture official, Nishchit Srivastava, ठीक है, कमलेश, ओके ओके ओके, खुशहाल नागर, सभी लोग, सुप्रिया चौधरी, दीपा यादव, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा लगा कि ये आप लोग इसका राइट आंसर कमेंट कर रहे हैं पढ़ने के बाद में, ठीक है। तो जो वातावरण होता है इसके चारों तरफ क्या पाया जाता है दोस्तों? गैसों का आवरण पाया जाता है, इसीलिए इसे वातावरण एटमॉस्फेयर कहा जाता है। ट्रोपोस्फेयर क्या होता है? एटमॉस्फेयर की सबसे निचली लेयर ट्रोपोस्फेयर कहलाती है। फटाफट इसकी हाइट कमेंट करेंगे, ठीक है। Lower most layer, lower most layer, lower most layer, Of troposphere, of troposphere is known as दोस्तों इसे हम क्या बोलेंगे, sorry of atmosphere, of atmosphere. Atmosphere की सबसे निचली लेयर ट्रोपोस्फीयर कहलाती है और इसकी हाइट होती है 8 से 18 kilometre, 8 from polar, 18 from equator. ध्यान रखना ये दोनों चीजों का। क्लाइमेट ध्यान रखना, वेदर कंडीशन होती है एक बड़े क्षेत्र के लिए। अगर आपसे बड़े क्षेत्र का वेदर कंडीशन पूछा जा रहा है वो क्लाइमेट कहलाएगा। अगर छोटे पीरियड, छोटे अगर कोई जगह का वेदर कंडीशन पूछी जा रही है वो क्या कहलाएगा दोस्तों, वो कहलाएगा वेदर। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मनकेश मोरवाल, अनमोल, निशित, बहुत बढ़िया, ऋषभ, दीवा यादव, हाँ जीरो से अठारह, दीपा यादव कमेंट कर रही है जीरो से अठारह। अरे जीरो से अठारह नहीं होता, आठ से अठारह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोपेन क्लासिफाई द क्लाइमेट. अरे मैं ये चीजें दो दो बार बता चुका हूं, फिर भी आप लोग गलत कर रहे हो। मतलब पेपर भी तुम्हारा मैं ही करके आऊंगा ना वहां पे पेपर, मतलब वहां पर क्या करना, आप लोग मेरे को फोन कर देना, सर हमारा कल का एग्जाम है, प्लीज आप आ जाइए, हमारा पेपर आप लोग आप करके चल जाना, आपके स्टाफ वालों को भी ले आना, मैं आप लोगों का पेपर कर दूंगा। अरे जब मैंने आप लोगों को इसको बता दिया फिर आप लोग गलत आंसर करोगे, ऐसे काम नहीं चलेगा। क्वेश्चन है Koppen classify the climate in the year. Koppen ने किस वर्ष जलवायु का वर्गीकरण दिया? ऑप्शन नंबर ए है 1936, ऑप्शन नंबर बी है 1965, ऑप्शन नंबर सी है 1900, ऑप्शन नंबर डी है 1902। फटाफट कमेंट कर दीजिए। सर हमारा नाम नहीं ले रहे, अशोक पाल जी आपका नाम ले रहे हैं, आप शायद सुनने में देरी कर दिए, ठीक है। एग्रीकल्चर ऑफिशियल टॉपिक कौन सा चल रहा है सर? अगर आप टॉपिक की बात करें तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा कि एग्रीकल्चर मेट्रोलॉजी चल रही है, ठीक है। फिर भी आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा तो फिर अलग बात है, ठीक है। बहुत बढ़िया सभी लोग बहुत बढ़िया कमेंट करें। कमलेश मीना, मनकेश मोरवाल, एग्रीकल्चर ऑफिशियल अनमोल वशिष्ठ, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है, ठीक है। सचिन सैनी बहुत बढ़िया, हनुमान, प्रेम, दीपा यादव, कमलेश, सभी लोग, सरजीत, सुप्रिया, मनकेश, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है और आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। 1936 में कोपेन साहब ने क्लाइमेट को, जलवायु को वर्गीकृत किया था। किस आधार पर किया था दोस्तों, ये ध्यान रखना, वेदर एलिमेंट, मौसम के जो तत्व हैं इनके आधार पर किया था। किसके आधार पर किया था? वेदर एलिमेंट के आधार पर, वेदर एलिमेंट के आधार पर किया था। जो मौसम के तत्व होते हैं इनके आधार पर किया था। ध्यान रखना 1965 के अंदर किसने किया था क्लासिफिकेशन? तो क्लाइमेट का जो क्लासिफिकेशन है 1965 में ट्रोल साहब ने दिया था, और सन 1900 की बात करें तो डी कैंडोले साहब ने दिया था। किसने दिया था? डी कैंडोले साहब ने दिया था। ये तीनों पॉइंट आप लोगों को ध्यान रखने हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दिलखुश, सुप्रिया, एग्रीकल्चर ऑफिशियल, ममता स्वामी, दिल खुश, दीपक सवाई माधोपुर, पलक शर्मा, अनमोल वशिष्ठ, सभी लोगों के एकदम राइट आंसर है। मनकेश मोरवाल, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। देखो अच्छा क्वेश्चन आ गया आपके लिए। यह क्वेश्चन जेट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जेट वाले विद्यार्थी ध्यान रखें। The weather condition over a given region, एक दिए हुए क्षेत्र के अंदर during a large longest period, एक लंबे क्षेत्र के लिए, किसी भी दिए गए क्षेत्र में लंबी अवधि के लिए, लंबी अवधि के दौरान मौसम की जो स्थिति है वो क्या कहलाती है? फटाफट कमेंट करें, क्या एटमॉस्फेयर कहलाती है, क्या ट्रोपोस्फेयर, क्या क्लाइमेट, क्या वेदर? फटाफट राइट आंसर कमेंट करेंगे। ठीक है, निश्चित श्रीवास्तव कमेंट कर रहे हैं on the basis of weather element five groups, बहुत बढ़िया निश्चित। दीपक जामगेट बहुत बढ़िया। सचिन सैनी बहुत बढ़िया सर। नेक्स्ट अनमोल वशिष्ठ कमेंट कर रही है, सुप्रिया क्लाइमेट कमेंट कर रही है। पलक, आपको टॉपिक का ही नहीं पता तो फिर तैयारी क्या कर रहे हो? हो अरे बहुत बढ़िया, एकदम राइट लिखा है। कमलेश सैनी साहब, मनकेश, कमलेश सैनी साहब, निश्चित, मनकेश, ऋषभ, दीपक, दीपा यादव, यशिता, बहुत बढ़िया। ममता, बहुत बढ़िया। सैनी साहब, पापा का परा कमेंट बहुत फास्ट चल रहे हैं, तो जो भी नाम नहीं आए वो बुरा ना माने। वैसे धर्मी इलेवन बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। प्रवीण सैनी साहब, ड्रीम इलेवन, ओके, ड्रीम इलेवन बाद में चला लेना। सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है और राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है दोस्तों, जलवायु इज अ राइट आंसर. लंबे क्षेत्र के लिए पूछा है, लॉन्ग सॉरी लंबे टाइम के लिए पूछा है, तो क्या हो जाएगा? क्लाइमेट हो जाएगा। अगर टाइम क्या होता, टाइम शॉर्ट होता, टाइम भी आपको दिया हुआ रहता, इतना सा ही टाइम है, कहते कि इतना सा टाइम है, तो क्या हो जाता? वेदर होता। तो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए पूछा जाता तो वेदर हो जाता। ये दोनों चीज मैं आपको बता चुका हूं। ये क्या होता है? गैसों का मिक्सचर, जिस गैसों का मिक्सचर जो चारों तरफ पृथ्वी के चारों तरफ रहता है उसे एटमॉस्फेयर कहते हैं, और एटमॉस्फेयर की सबसे निचली लेयर क्या कहलाती है? ट्रोपोस्फेयर कहलाती है। ये चीज हम आप डिस्कशन कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं प्यारे साथियों, और नेक्स्ट क्वेश्चन है Troll classified the climate in the year. देखो ये क्वेश्चन पूछा गया है अभी रिसेंटली बीएचयू के पेपर के अंदर कि ट्रोल ने जो क्लासिफिकेशन दिया था वो किस ईयर में दिया था। फटाफट कमेंट कर दीजिए ट्रोल का क्लासिफिकेशन। सैनी साहब, बाला बाला बाला, ओके ओके ओके, ठीक है। नेक्स्ट सचिन सैनी कमेंट कर रहे हैं सी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर आया है। और कमेंट करें कि सर ये किस बेस के ऊपर दिया गया था। जो लोग राइट आंसर कमेंट करें वो बताएं कि किस बेसिस पे दिया गया था। सुप्रिया उन्नीस सौ पैंसठ, मनके C, Sachin Saini on the basis of humid month, okay okay okay. Hanmal बहुत बढ़िया, पापा का परा निश्चित, सुप्रिया, कमलेश, मनकेश बहुत बढ़िया, ड्रीम इलेवन मनकेश, Dilkhush, Yashita, Hansraj, Deepa Yadav, Dilkhush, Manisha Saini, Supriya, based on the temperature and humid month. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सैनी साहब, यशिता, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा 1965। कब हो जाएगा? 1965। अब एक बार पूरी की पूरी डेट समझ लीजिए। जो 1900 में दिया था ये दिया था डी कैंडोले ने। किसने दिया था? डी कैंडोले साहब ने दिया था 1900 के अंदर। बात करूं मैं 1936 की, यहां दिया था कोपेन साहब ने। किसने दिया था? कोपेन साहब ने दिया था। अब ये किस आधार पर दिया था दोस्तों? तो ये दिया था ह्यूमिड मंथ के आधार पर। ध्यान रखना, on the basis of, on the, इनका बेस क्या था? On the based on temperature, and the base on temperature and humid month, and humid month, ठीक है। ये इनके कुछ आधार थे दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ठीक है दोस्तों। एक बुक आ रही है अपनी दोस्तों ओल्ड एग्जाम पेपर्स की। किसकी आ रही है? ओल्ड एग्जाम पेपर्स की आ रही है, उसकी मैं आपको कल पिक दिखा दूंगा, ठीक है। सारे के सारे जितने भी पेपर हुए हैं 2022 तक, ठीक है, अगस्त 2022 तक जितने भी ओल्ड एग्जाम हुए हैं एग्रीकल्चर सेक्टर्स में, उसकी अपनी बुक्स रिलीज हो रही है, ठीक है। वो बुक आप लोग खरीद सकते हैं, ज्यादा प्राइस भी नहीं रखी हुई है उसकी, उसकी प्राइस मात्र दो सौ रुपया रखी गई है, ठीक है। अगर किसी को भी चाहिए वो बुक तो वो लोग आप लोग मार्केट से खरीद सकते हैं, वो मार्केट के अंदर उपलब्ध है अभी। ओल्ड एग्जाम पेपर के नाम से वो बुक है, मैं आपको उसका कल जो उसका बाहर का जो कवर होता है वो दिखा दूंगा, ठीक है। उसको आप लोग परचेज कर सकते हैं। बहुत अच्छी अगर आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, क्योंकि किसी भी एग्जाम को अगर आपको क्रैक करना है तो उसके लिए सबसे बेस्ट होता है ओल्ड एग्जाम क्वेश्चन को सॉल्व करो। किस टाइप के क्वेश्चन आ रहा है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बाकी आप लोगों को अगर ऑफलाइन भी अगर बुक लेनी है तो आप लोग मेरे से ASP Coaching में भी प्राप्त कर सकते हैं, आप लोग मेरे को बता दीजिएगा जिसे भी चाहिए। बाकी जो आपको उसका जो कवर है वो मैं कल दिखा दूंगा, मार्केट में अवेलेबल है, कल से ही आई है बुक, ठीक है, दो तीन दिन हुआ है रिलीज हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, डी कैंडोले साहब क्या है, देखो आपको शायद क्वेश्चन नहीं दिख रहा होगा प्रॉपर। डी कैंडोले उन, जिन्होंने 1900 के अंदर क्लासिफाई किया था क्लाइमेट को on the basis of, de Candolle ने जलवायु का वर्गीकरण किस आधार पर दिया? फर्स्ट ऑप्शन है, देखो देखो अगर दिखाई नहीं दे रहा तो आप लोग सुन लीजिएगा। फर्स्ट ऑप्शन है वेदर एलिमेंट, दूसरा है PE index and distribution of rainfall, vegetation, both A and B. Sir book कहां मिलेगी आपकी? बुक्स वैसे तो सारी की सारी स्टेशनरी पे अवेलेबल है, ठीक है, उसमें आप लोग राइटर में मेरा नाम देख सकते हैं, वहां पर निखिल खंडेलवाल नाम दिया होगा। बाकी मैं आप लोगों को कल उसका कवर दिखा दूंगा, ठीक है।
सहनी साहब को रिमूव कर दीजिए, ठीक है, बहुत बढ़िया, फटाफट इसको कमेंट सल सुन, रुक जा रुक जा रुक जा, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, मैंने सोचा कोई प्यार मोहब्बत, ठीक है, इसका राइट आंसर कमेंट करें। ओके ओके, मनके सी कमेंट कर रहे हैं, ड्रीम इलेवन ए, अनमोल वशिष्ठ सी कमेंट कर रही है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। जो लोग सी कमेंट कर रहे हैं सभी लोगों का राइट आंसर है दीपा यादव, निश्चित, अशोक, सुप्रिया, यशिता, मनकेश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। देखो कमेंट आ रहा है, एक सिलेक्शन तो सिर्फ मेरा हो सकता है और किसी का नहीं, तेरे मेरे बीच जो आया समझो मिट गया। बहुत बढ़िया, सही बात है। अगर आप इस तरीके का जुनून रखते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। डी कैंडोले के लिए इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C. Option number C जो डी कैंडोले साहब हैं उन्होंने वनस्पति या वेजिटेशन के आधार पर क्या किया था दोस्तों, क्लाइमेट को क्लासिफाई किया था। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Thornthwaite classify climate on the basis of, Thornthwaite ने जलवायु का वर्गीकरण किस आधार पर दिया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है सर, आपका आ, साइड में हो जाए करे दिखता नहीं है। ओके ओके ओके, बहुत बढ़िया, ठीक है। थॉर्नवेट ने जलवायु का वर्गीकरण किस आधार पर दिया था? ऑप्शन नंबर ए है weather element, option number B है humid month and temperature, option number C है वेजिटेशन, ऑप्शन नंबर डी है पीई इंडेक्स एंड रेनफॉल। फटाफट अपने अपने राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। ममता स्वामी सी कमेंट कर रही हैं, ठीक है, मन के सी, आ, बहुत बढ़िया, निश्चित, ड्रीम इलेवन, दीपा यादव, बहुत बढ़िया, सभी लोगों के एकदम राइट आंसर आ रहे हैं। मोस्टली लोग डी कमेंट कर रहे हैं, Nishchit D, Deepa Yadav D comment कर रही हैं, मनकेश मोरवाल डी कमेंट कर रहे हैं, दिलकुश डी कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। जो लोग डी कमेंट कर रहे हैं उन सभी का राइट आंसर है, ठीक है। जो थॉर्नवेट साहब है इन्होंने दोस्तों जो क्लासिफिकेशन किया था पीई इंडेक्स और रेनफॉल के आधार पर किया था। बात करें वेदर एलिमेंट या पोषक तत्व की दोस्तों, ठीक है, मौसम के जो तत्व हैं इनके आधार पर किया था किसने? कोपे, सॉरी ये हाँ कोपेन साहब ने किया था। किसने किया था? कोपेन साहब ने किया था। डी कैंडोले साहब ने किया था वनस्पति के आधार पर। तो यार ध्यान रखना डी कैंडोले, कैंडोले ने किया था। ह्यूमिड मंथ और टेम्परेचर के आधार पर ट्रोल ने किया था। किसने किया था? ट्रोल साहब ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। देखो कई बार हम क्या करते हैं, क्वेश्चन की साइज देखते हैं कि बहुत बड़ा क्वेश्चन आ गया है, क्या पूछ रहा है, इतना बड़ा इंग्लिश में लिखा हुआ है या हिंदी में लिखा हुआ है, मेरे तो समझ ही नहीं आया। पहले क्वेश्चन को समझना है, इजी क्वेश्चन है। देखो, it is the second measure of atmosphere layer which is lie beyond the height of 8 to 18 kilometer extended extended up to 50 kilometre. यह दूसरी प्रमुख वातावरण लेयर है जो 8 से 18 किलोमीटर की ऊंचाई से 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली हुई रहती है। फटाफट इसका राइट आंसर कमेंट करें, इसका राइट आंसर क्या होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखो, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक है ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेप्टोस्फेयर, मीजोस्फेयर और थर्मोस्फेयर। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। कहां से कहां तक होता है ये भी बता दीजिएगा। ममता स्वामी बी कमेंट कर रहे हैं, निश्चित स्ट्रेप्टोस्फेयर कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। मनकेश बी, सुप्रिया बी, बहुत बढ़िया। दीपा यादव बी, अनमोल बी, बहुत बढ़िया। मनकेश, निश्चित, बहुत बढ़िया। सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है और राइट आंसर हो जाएगा option number B, stratosphere is a right answer दोस्तों, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना, ये होता है, इसकी हाइट होती है 8 से 18 किलोमीटर। जो ट्रोपोस्फेयर है इसकी हाइट 8 से 18 किलोमीटर, इसकी होती है दोस्तों लगभग 18 से 18 से लेकर 50 किलोमीटर तक, 18 से 50। देखो अगर 8 से 50 भी आ जाए तो भी राइट है, पोलर से मापे तो 8 और जो इक्वेटर है उससे बाद में तो 18, ठीक है। तो दोनों चीज ध्यान रखना। मीजोस्फेयर दोस्तों ये होती है 50 से 80 किलोमीटर, कितनी होती है? 50 से 80 किलोमीटर होती है। तो ये दोनों तीनों चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है दोस्तों। नेक्स्ट बात करें warmest layer of atmosphere, atmosphere की सबसे गर्म परत कौन सी है? फटाफट राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। वातावरण की सर्वाधिक गर्म परत है ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेप्टोस्फेयर, मीजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर। फटाफट कमेंट करें। निश्चित 25 से 50, ड्रीम इलेवन, खुशी भी कमेंट कर रही है, मनकेश सैनी साहब बहुत बढ़िया, डोनाल्ड प्रजापत, अनमोल, सुप्रिया बहुत बढ़िया, सुप्रिया मीजोस्फेयर कमेंट कर रही है। ओके, देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। ठीक है, सैनी साहब बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यशवीर बी कमेंट कर रहे हैं, यशवीर बी, डोनाल्ड बी, अलवर से राम राम सर जी, डोनाल्ड बहुत बढ़िया, राम राम। ठीक है, अब देखो इसका राइट आंसर दीपा, निश्चित, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है। इसका राइट आंसर हो जाएगा स्ट्रेप्टोस्फेयर। कौन सा हो जाएगा? स्ट्रेप्टोस्फेयर। स्ट्रेप्टोस्फेयर दोस्तों एक तो वार्मेस्ट है, कैसी है? वार्मेस्ट है। दूसरी इसके अंदर ओजोन परत पाई जाती है। कौन सी परत पाई जाती है? ओजोन परत पाई जाती है। दोनों चीज ध्यान रखना। आपसे पूछी जाए दोस्तों ट्रोपोस्फेयर के कोई भी एक फीचर के बारे में तो ध्यान रखना ये फर्स्ट लेयर होती है, फर्स्ट लेयर होती है। दूसरा इसके अंदर वेदर फिनोमिना होता है, सारे के साथ जो वेदर वगैरह के सिस्टम होता है वो किसके अंदर होता है? ट्रोपोस्फेयर में। मीजोस्फेयर है, कोल्ड होती है, कोल्डेस्ट लेयर होती है, ठीक है। थर्मोस्फेयर की बात करें दोस्तों ये लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए होती है। ये किसके लिए होती है? Long distance, long distance radio के लिए, लॉन्ग डिस्टेंस रेडियो कम्युनिकेशन के लिए होती है। ये चीज भी आप लोगों को ध्यान रखनी है प्यारे साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन है inner most layer of atmosphere, वायुमंडल की अंतर्मय परत है क्या? ट्रोपोस्फेयर है, मीजोस्फेयर है, स्ट्रेप्टोस्फेयर है, थर्मोस्फेयर। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन है। फटाफट इसका राइट आंसर कमेंट करेंगे। ठीक है, ड्रीम इलेवन बी कमेंट कर रहे हैं, ममता बी कमेंट कर रही है, निश्चित। एरोप्लेन, हाँ एरोप्लेन चलते हैं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बात है। ठीक है, अनमोल सुप्रिया, ममता स्वामी, सभी लोगों का राइट आंसर है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कमेंट कर दीजिए, बहुत बढ़िया। सभी लोग फटाफट अपने अपने आंसर चिपका जी चिपका दीजिए और पढ़ लिया करें, कृपया पढ़ लिया करें। ऐसा ना समझे कि यहाँ पर फ्री पढ़ाया जा रहा है तो फ्री में अच्छा कंटेंट नहीं दे रहे होंगे, ऐसा ना समझे। यहाँ पर गले फाड़ते फाड़ते एक तो गला दुख जाता है आप लोगों के लिए, पसीने आ जाते हैं पूरी बॉडी के अंदर। पूरे जो क्वेश्चन तैयार किए जाते हैं उन क्वेश्चन तैयार करने में फिर स्लाइड बनवाई जाती है। ये सब आप लोगों के लिए इसलिए किया जा रहा है ताकि जो लोग नहीं पढ़ पा रहे वो लोग पढ़ सके, फ्री में पढ़ सके, ठीक है। इसका फ्री का कंटेंट ना समझे, बहुत मेहनत होती है इसके पीछे, ठीक है। सभी लोगों का राइट आंसर है दोस्तों, और राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। ये इसकी आउटर मोस्ट होती है, ध्यान रखना, आउटर मोस्ट पूछे तो ट्रोपोस्फेयर हो जाएगा। आउटर मोस्ट कौन सी होती है? ट्रोपोस्फेयर हो जाएगा। अब देखो थर्मोस्फेयर है ना दोस्तों, इसकी भी दो अलग अलग लेयर होती है, ध्यान रखना। थर्मोस्फेयर में भी दो स्फेयर होती है, एक होती है आइनोस्फेयर, एक तो होती है आइनोस्फेयर, एक होती है एक्सोस्फेयर, एक होती है एक्सोस्फेयर। आइनोस्फेयर और एक्सोस्फेयर, इन दोनों में बहुत अंतर है। आइनोस्फेयर दोस्तों अगर पूछा, ये होती है लोअर, लोअर लेयर, ठीक है। ये थर्मोस्फेयर की भी लोअर लेयर होती है, ये ध्यान रखना। अगर यहां पर थर्मोस्फेयर नहीं होता, यहां आइनोस्फेयर और एक्सोस्फेयर होता तो आप लोग कंफ्यूज हो जाते। और ये होती है एक्सोस्फेयर आउटर, कौन सी होती है? आउटर होती है। तो ध्यान रखना थर्मोस्फेयर में भी दो लेयर होती है, एक होती है आइनोस्फेयर जो लोअर होती है और ये आउटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, concentration of CO2 in atmosphere, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता क्या है? फटाफट अपना अपना राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। हाँ सर, आप बहुत मेहनत करते हो हमारे लिए, हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया। अब इसका राइट आंसर भी कमेंट कर दें एक बार, इसका राइट आंसर क्या होगा? दीपा यादव भी कमेंट कर रही हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, यस सर, ठीक है। Anmol, Pooja, good evening sir, class खत्म होने के टाइम पे आए हैं, बहुत बढ़िया। निश्चित, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है। डोनाल्ड, पूजा, खुशहाल, बहुत बढ़िया। बी, सूरज बी कमेंट कर रहे हैं, कुछ लोग ए भी कमेंट कर रहे हैं, सूरज यादव ए कमेंट कर रहे हैं, मनकेश, दीपा बी कमेंट कर रहे हैं, दिलखुश बी कमेंट कर रहे हैं, निश्चित बी कमेंट कर रहे हैं, दीपा यादव, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है। सुप्रिया, दिलखुश, खुशहाल, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है। B is a right answer. ध्यान रखना सोइल का होता है 0.3, सोइल का होता है 0.3। जो एटमॉस्फेयर के अंदर जितनी भी CO2 होती है उसका 10 गुना किसमें होता है? 10 गुना होता है मृदा में, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। ये किसका है? नाइट्रोजन का है। ये बात करें तो ऑक्सीजन का है, ठीक है दोस्तों। आज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, Concentration of nitrogen in atmosphere by weight. ध्यान रखना, आपको बताना है वेट के अनुसार, किसके अनुसार बताना है, वेट के अनुसार बताना है। बहुत ज्यादा कंफ्यूजन क्वेश्चन है, अच्छे से पढ़ लीजिएगा फिर इसका आंसर करिएगा। कल भी आप सभी लोगों का इसका आंसर गलत था, ठीक है, फिर भी आज इस क्वेश्चन का किसी का भी आंसर गलत नहीं होना चाहिए। इसका राइट आंसर कमेंट कर देंगे। ऑप्शन नंबर ए है अठहत्तर पॉइंट जीरो अट्ठासी, ऑप्शन नंबर बी है पिछहत्तर point five two seven, twenty three point one three four और ट्वेंटी पॉइंट नाइन फोर नाइन। ठीक है, राइट आंसर कमेंट करें। निश्चित बी कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अनमोल बी, सुप्रिया बी, बहुत बढ़िया, यशवीर बी। ठीक है, लगभग सभी लोगों का राइट आंसर है, B is the right answer. ध्यान रखना, बाय वेट, बाय वेट पूछे तो बी, बाय वॉल्यूम पूछे तो ए, बाय वॉल्यूम पूछे तो ए हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये दोनों चीजें आप लोगों को याद रखनी है, बाकी चीजें हम कल पढ़ चुके थे। नेक्स्ट क्लास भी आपकी एग्रीकल्चर मेट्रोलॉजी की ही होगी दोस्तों। सर छोड़कर मत जाओ हमको, ठीक है, अरे छोड़कर जाना भी जरूरी है, खाना पीना भी करना है, पढ़ाई भी करनी है और सोना भी है, सारा काम होता है आप लोगों की तरह। ठीक है, तो ये हमारी क्लास थी और कल भी एग्रो एग्रीकल्चर मेट्रोलॉजी की क्लास होगी। ठीक है, कल कल और क्लास होगी, नेक्स्ट डे नेक्स्ट अलग टॉपिक चलेगा। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। सभी को गुड नाइट, बाय बाय, मिलते हैं कल, धन्यवाद, ओके।